4 जून को loksabha चुनाव के लिए होने वाली मतगणना के लिए सभी नेता अपनी अपनी जीत के दावे कर रहे हैं तो किसी को अपनी हार का डर लग रहा है। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं the nagari news. वहीं कांग्रेस से इस्तीफा देकर भाजपा में शामिल हुए Mahendra Jeet Singh मालविया करीब 40 साल तक जिले की राजनीति में एक छत्र राज करने वाले और कांग्रेस की सबसे बड़ी सीडब्ल्यूसी के सदस्य रहे और कई बार मंत्री रहे। मालविया की भविष्य की राजनीति इस loksabha चुनाव के परिणामों पर निर्भर करेगी। मालविया ने अपने राजनीतिक जीवन में कभी हार का सामना नहीं किया है। ऐसे में देखना होगा कि 4 जून को उनकी जीत बरकरार रहेगी या इस बार उनको हार का सामना करना पड़ेगा। भाजपा प्रत्याशी Mahendra Jeet Singh मालविया के सामने खुद के तो चुनाव जीतने की परीक्षा है ही, वहीं उनकी खाली की गई बागीदोरा विधानसभा उपचुनाव में उनके समर्थक भाजपा प्रत्याशी सुभाष तांबोलिया की जीत या हार का सेहरा भी उनके ही सर सजेगा। ऐसे में उन्हें खुद की जीत के साथ साथ सुभाष तांबोलिया की जीत के लिए भी कड़ी परीक्षा से गुजरना पड़ेगा। मालविया को भारत आदिवासी पार्टी के प्रत्याशी राजकुमार रोत से loksabha चुनाव में कड़ी टक्कर मिली है, जिसके चलते मालविया की जीत के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को भी सभा करनी पड़ी। अगर मालविया loksabha चुनाव में जीत हासिल करते हैं तो निश्चित रूप से उनका कद राष्ट्रीय स्तर तक पहुंच जाएगा। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि उपचुनाव के प्रत्याशी सुभाष तांबोलिया को जीत हासिल होगी तो उनका भी कद प्रदेश की राजनीति में बढ़ेगा। भाजपा प्रत्याशी Mahendra Jeet Singh मालविया इससे पहले भी कांग्रेस पार्टी की ओर से बांसवाड़ा डूंगरपुर loksabha क्षेत्र का प्रतिनिधित्व कर चुके हैं, लेकिन तब उनका संसदीय कार्यकाल महज 11 महीने का ही रहा था, क्योंकि atalbiharivajpayee की सरकार 11 महीने बाद एक वोट से गिर गई थी। लेकिन इस चुनाव में मालविया को जीत हासिल होती है तो माना जा रहा है कि उनको केंद्रीय मंत्रिमंडल में भी स्थान मिल सकता है, क्योंकि अभी तक एक बार भी बांसवाड़ा डूंगरपुर क्षेत्र के सांसद को केंद्रीय मंत्रिमंडल में स्थान नहीं मिला है। लेकिन ये सब तो तब होगा जब मालविया को जीत हासिल होगी। अब मालविया जीतते हैं या नहीं, ये महज 3 दिन बाद साफ हो जाएगा। इसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए the nagari news. शुक्रिया।